इस वीडियो में पढ़ेंगे Non-Finites के बारे में इसके टाइप्स कितने होते हैं और सीखेंगे कि कहां-कहां पर ये यूज किया जाते हैं लेकिन सीखेंगे सिर्फ इतना जो अपने एक्जैम में काम आई ये टोपिक बहुत वाइड है लेकिन इतना डिप में हम नहीं जाएंगे फस्ट है नोन फाइनाइट्स के टाइप्स थ्री टाइप्स होते हैं फस्ट है इन्फिनिटिव सेकंड है जेरेंट और तीसरा है पार्टिस्पन इससे बहले स्टूडेंट्स एक वीडियो और आ चुके है नोन फाइनाइट्स पे अगर नहीं देखी है तो लिंक हैं और उसमें पूरा संटेंस दिया जाएगा और उसमें आपको बताना कि नोन फाइनाइट वर्ब्स कौन सी है वो फाइंड आउट करनी है तो उसको जरूर देखना एक बात और बीए जो थर्ड सेम है उसके लगभग जो ग्रैमर के टोपिक है उन सभी पे वीडियो जा जैसे प्रेपोजिशन हैं, क्लॉजिज हैं, संटेंस के टाइप्स हैं और नोन फाइनाइट सी चली रहे हैं अगर वो भी नहीं देखी है तो उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ताकि आसानी से आप उन वीडियो तक पहुंच सकें तो थ्री हमें सिर्फ अपने कम की चीज चाहिए तो हम दो ही पढ़ेंगे फर्स्ट जो इन्फिनिटिव है स्टूडेंस वो भी टू टाइप्स का होता है ज्यादा डरने की घबराने की जरुत है नहीं बहुत आसान टोपिक है और आसानी से समझायागा है बिल्कुल वीडियो को एक दूसरा टाइप है वो है क्या टू पलस वर्ब की बेस फॉर्म इसको कई बार फर्स्ट फॉर्म भी बोल देते हैं और यह क्या है टू पलस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेकिन वैसे फर्स्ट मी बेस होती है फॉर्म जैसे भी आपको समझ में आए उसी तरह से याद कर लेन चाहे इसको अकेला verb की first form मान लो और जो दूसरा टाइप है उसको two plus verb की first form दोनों ही आसाल है अब इनको एक-एक करके पढ़ते हैं सबसे पहले पढ़ेंगे verb की base form या फिर verb की जिसको हम first form भी कई बार कह देते हैं ये किस-किस के साथ आती है ये बात पढ़नी है इसमें हमें सभी models के बाद जो भी models होते हैं जैसे can, could, may, might, should, would सभी के साथ किसका परियोग होता है verb की base form या फिर जिसको तुम कहते हो ना first form उसका परियोग होता है we should model है work hard work है वो कौन सी है verb की first form या base form है he can speak English speak again कौन सी है we won हो गई ये बात clear second had better, would rather and had rather के बाद भी अगर ये words आपको कहीं पर दिख जाएं इकठे साथ में तो इनके बाद भी verb की जो base form है जिसको first भी कहते हैं उसका परियोग हम करेंगे कैसे he had better he had better finish his work I would rather die than back दो इस सारी क्या है verb की first form third है help see make hear let etc verb के बाद भी verb की base form आती है ये बताई है ये थोड़ा सा ध्यान में रखना जरूरी है इनके बाद भी verb की कौन सी अकेली base form आती है जैसे he made me work he made me work ये आया made हमने उपर याद किया था और ये आई verb की base form we heard her talk ये आया here जो second form है और ये आई verb की base form हमने उपर पड़ा था ना make आ जाए here आ जाए help आ जाए see आ जाए let आ जाए help see make here let अगर ये भी आती है तो इनके बाद भी verb की जो base form है उसका परियोग किया जाता है और ये फिर हमने पढ़े example उसका खेल यहीं तक था अकेली base form का अब हम पढ़ते हैं दूसरा type दूसरा type कौन सा है दूसरा type है two plus verb की base form वो अकेला verb की base form था इसमें पढ़ेंगे हम पहला rule it is हो या was हो it is या was easy से शुरू होने वाले बाक्यों में अगर कोई it is easy या it was easy से शुरू हो रहा है तो उसमें भी two plus verb की first form it is easy to advise others two plus verb की first form second है two और enough के साथ two और enough के साथ he is two weak two work आगया ना two plus verb की base form he is intelligent enough enough होता है काफी परियाप्त वो इतना परियाप्त है इतना काफी intelligent है to solve आगया two plus verb की base form to solve the paper की वो paper को आराम से solve कर पाए या ये ध्यान में रखना ये construction बहुत ज़्यादा आता है ये formation ये sun रचना he is two weak two work ये बहुत बार पोची जाती है ये यहां तक आपको feel करके देंगे और आगया आपको ये feel करना है जो ये two work बच गया ये students को ध्यान नहीं रहता कि ये जहां पर दीख जाए वहां पे two plus verb की base form आएगी NF के तुरंत बाद और जैसे ये NF आया इसके तुरंत बाद know how to वाले बाक्यों में अब know how to वाले बाक्या कौन से होते हैं example देखो I know मैं जानता हूँ how to drive की drive कैसे की जाती है how के बाद क्या देखने को मिल रहा two plus base form he knows भे जानता है how to cook की कैसे पकाया जाता है खाना how के बाद भी क्या आया two plus verb की base form कुछ फिर आगे इसमें भी verb दे रखी है hope जैसे decide hope होता उमीद करना decide निरने करना agree सैमत होना learn सीखना etc. के साथ भी होता है जब किसी इच्छा या तत्परता को दिखाया जाए जब कोई काम तुरंत करने का हो या फिर कोई इच्छा दिखाई जाए तो उसमें इन सभी के साथ किसका परियोग होगा two plus verb की base form का जैसे he decided उसने निरने किया to go at once तुरंत जाने का मिल गया हमें decide के बाद I hoped मैंने उमीद की थी इच्छा की थी ये आगे न बात ये वाली भी to pass the exam exam को pass करने की उसके बाद है gerund gerund अपना students आएगा second number पे क्योंकि first कौन सा था first था infinitive तो हमारा ये ही बच गया आप infinitive के बाद कौन सा होगा gerund एगलती से थर्ड लिखा गया gerund का मतलब ही क्या होता है gerund का मतलब ही होता है verb की base form या आप कहते हों जिसको first form भी कह सकते है plus ing इसको कहते हैं gerund verb की first form या फिर आप base form भी कह सकते हो plus ing उसको हम क्या कहेंगे gerund और ये sentence में काम करेगा किसका noun का noun का मतलब क्या होता है संग्या अब देखते हैं ये verb की first form plus ing किसके साथ आता है अब एक आदी verb तो ध्यान में आती होगी जैसे verb की first form plus ing को ये एक बताओ play है first form है या base form है ing लगा दिया क्या बन गया playing और ये noun के तोर पे काम करे तो हम इसको क्या कहेंगे gerund अब इसका परियोग कहा कहाँ पे होगा preposition के बाद हमैशा gerund का परियोग होता है preposition पढ़ क्या है कौन कौन सी होती है among है between है of है to है एट है, ये सारी क्या होती है, प्रेपोजिशन होती है, इसके बाद भी किसका आएगा जैरंड का परियोक होता है, जैसा एक्जाम्पल देखो, she is fond of traveling, off क्या होती है, प्रेपोजिशन होती है, और ये लगाया हमने जैरंड, travel और plus में ing, पजेसिव केस के साथ पजेसिव केस मुझे नहीं पता आना तो आपको चाहिए क्योंकि आप बीए सेकंड एर में हो नहीं आता तो भी समझ लो पजेसिव केस वो केस होता है जिसमें हम अपना संबंद या अधिकार किसी चीज़ के परती दिखाते हैं I like मुझे पसंद है Your singing Your means होती है तुम्हारा या तुम्हारी और Singing का मतलब आपको पता ही है तो जो यह word है Your यह कौन सा केस है पजेसिव केस है यह कैसा word है यह पजेसन दिखाने वाला अधिकार या संबंद दिखाने वाला word है और इसको pronoun वाले चैप्टर में कौन सा केस बोलते है पजेसिव केस अगर Your His Her यह सारे पजेसिव केस होते है अगर यह आ रखे हैं तो उनके बाद भी किसका परियोग करेंगे जेरेंड का बब की बेस या फस्ट फॉर्म पलस से आई अजी का सेकंड इग्जेम्पल और देखो I objected His coming late यहां पर जो word है ना His His means उसका या उसकी I objected His coming late Coming means होता है आना और यहां पर जो His है वो भी कौन सा केस है पोजेसिव जो क्या दिखाता है कोई अधिकारिय संबन दिखाता है इसके बाद भी coming आया इसके बाद भी अपकी base या first form plus ing आया उपर वाले दोनों parts की तरह इसमें भी कुछे कैसी verb होती है जिनके बाद हमेशा gerend का परियोग होता है और यह बहुँ ज़्यादा important है याद करनी उन दोनों के comparison में यह ज़्यादा important है कुछ verbs जैसे like, start, mind अरे mind का तो बहुँ ज़्यादा आते है questions भी बहु ज़्यादा पूछे जाते है questions enjoy और keep keep और mind से बहु ज़्यादा बार पूछे जाता है sentence से के साथ हमेशा gerend का परियोग होता है कौन-कौन सी बताई like, start, mind, enjoy और keep इन सभी के साथ gerend यानी verb की first form plus ing का परियोग होता है examples पढ़ो he started working आगया gerend here I don't mind mind के बाद भी कि इसका verb की first form plus ing का परियोग होता है तो ये तो पढ़ी हमने कुछ rules अब हम पढ़ेंगे इसकी exercise exercise जब भी आप वो सारे rules याद कर लो एक बार में नहीं दो बार में याद हो जाएंगे ध्यान से सुनोगे तो एक बार में याद हो जाएंगे उसके तुरंत बाद ये exercise करनी बहुँ ज़्यादा जरूरी है ताकि एक तो ये पता चल सकी कि वो rules कितने याद हुए और दूसरा पेपर में students rules नहीं पूछे जाएंगे ऐसे हमसे sentence fill up करवाय जाते हैं तो इस वज़े से उनकी practice करनी बहुँ ज़्यादा जरूरी है ये आपकी टेक्स्ट की exercise है लगबग इन ही में से आपके पेपर में पूछे जाते हैं या फिर इसी तरह के sentence होते है फर्स्ट है रेखा has decided decide के बाद हमेशा कौन सा आता है to consult a lawyer to consult आ जाएगा इसमें सेकेंड है फरीदा asked ask के बाद भी हमेशा to और first आती है to plus verb की first form फरीदा asked to meet the principle I enjoy I enjoy अभी अभी पढ़के आई I enjoy reading detective fiction if they keep अभी अभी पढ़ा था हमने if they sorry students if they keep diligently they will meet their deadline keep का मतलब होता है रखना if they keep keep हो गया, enjoy हो गया, mind हो गया इनके साथ हमेशा कौन सी आती है verb की first form plus ing तो इसमें working आजाएगा, if they keep working diligently they will meet their deadline next है, do you mind अभी पढ़के आए है ये भी mind के बाद भी क्या आएगा verb की first form plus ing do you mind helping me complete this grammar exercises next है, I miss I miss playing, यहां पे आएगा students playing I miss playing for my college team I hope I hope to play अभी अभी पढ़के आए है ये भी हम I hope to play for the team next year ये हमारी इच्छा को दर्साता है कि हमारी इच्छा है कि next year अकले साल में अपनी टीम के लिए खेलूँ Stephen hates Stephen नफरत करता है बोलने में speaking ये उसकी general बात बताईगे है hate speaking in front of an audience वो शुरोताओं के सामने बोलने से नफरत करता है यहां पे speaking आएगा ये ध्यान रखना तो ये सिरफ आठी sentences थे इनको learn करना चाहे समझ में ना आए तो भी याद कर लेना जादा दिन की बाद नहीं ये अच्छे marks दिला के जाएंगे आपको आज complete हो गया आपके non finite का topic भी काफी दिनों से non finite non finite चिला रहे थे तुम मैंने अपना काम पूरा कर दिया अब तुमारा काम शुरू होता है अच्छे से learn करना पढ़ाई करना और अच्छे से अपने exam देना कोई एकादा topic रह गया होगा तो जैसे ही time मिलेगा आपकी और वीडियोज अपलोड हो जाएगी comment section में comment करके बता देना नए हो तो इस channel को subscribe कर लेना ताकि और वीडियो जाएं वो भी आप तक पहुंच सके